जय हिंद दोस्तों, welcome to GK classes. मैं आशा करता हूं कि आप लोग स्वस्थ होंगे और आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी तरह से चल रही होगी। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग coordinate geometry पढ़ रहे हैं और coordinate geometry का लेक्चर नंबर सिक्स है। इसका मतलब ये है कि इसके पहले फाइव लेक्चर्स हो चुके हैं। अगर आपने इससे पहले के लेक्चर्स की वीडियो नहीं देखी है तो एक बार डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लीजिएगा, वो आपको वहाँ पर लिंक मिल जाएगी, आप वहाँ से वीडियो देख सकते हैं, या फिर किनारे में आपको आई टैब दिखेगा, वहाँ पर क्लिक करके आप वीडियो देख सकते हैं। दोस्तों, इससे पहले के लेक्चर में हम लोगों ने कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू सॉल्व किया था, तो इस लेक्चर में भी हम लोग कुछ और इंपॉर्टेंट एमसीक्यू सॉल्व करने वाले हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और आज की इस लेक्चर को शुरू करते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू सॉल्व करते हैं। लेकिन उससे पहले हमेशा की तरह एक बात मैं आपसे बोल दूँ कि अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ऑल पर क्लिक कर दीजिए, ताकि ऐसी रोज़ वीडियोज़ आपको मिलती रहें। और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर भी कीजिए। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, हम लोगों ने पिछले लेक्चर में क्वेश्चन नंबर 15 तक सॉल्व किया था, तो आज की इस लेक्चर की शुरुआत क्वेश्चन नंबर 16 से करते हैं। कह रहा है कि three points are A, B and C, इनके कोऑर्डिनेट्स भी दिए गए हैं six three minus three five and four comma minus two, and P एक पॉइंट है जिसका कोऑर्डिनेट है x comma y is a point, then the ratio of area of triangle P B C and triangle A B C. ठीक है, तो देखो बात को समझो, तीन बिंदु आपको दिए गए हैं ए बी सी, तो मान लो ये ए है, ये बी है और ये सी है। ए का कोऑर्डिनेट कितना भाई? ए का कोऑर्डिनेट है six comma three, six comma three. B का कोऑर्डिनेट कितना है भाई? बी का कोऑर्डिनेट है minus three comma five and C का कोऑर्डिनेट कितना है फोर कामा माइनस टू। ठीक है ना, साथ ही साथ एक पॉइंट आपको P दिया गया है और इसके साथ एक ट्रायंगल बन रहा है PBC, तो एक ट्रायंगल और बना लेते हैं यहाँ पर साइड में PBC, है ना। P का कोऑर्डिनेट है x कामा वाई, बी का कोऑर्डिनेट वही है minus three comma five and C का कोऑर्डिनेट है फोर कामा माइनस टू। कह रहा है कि आपको इस ट्रायंगल का एरिया निकालना है, इसका एरिया निकालना है और इसका भी एरिया निकालना है, और उसके बाद आपको क्या करना है, area of triangle PBC divided by area of triangle ABC, इन दोनों इन दोनों ट्रायंगल्स का एरिया निकाल के उनका रेशियो निकालना है। ठीक है, तो निकाल लेते हैं, बहुत ही सिंपल है। पीबीसी की अगर हम बात करें तो इसका एरिया निकालने के लिए क्या करोगे भाई, वन बाई टू तो आगे लगाते ही हो। अब फार्मूला हम कौन सा लगाएंगे, हम फार्मूला कोई भी लगा सकते हैं, चाहो तो आप इसको डिटरमिनेंट मेथड से सॉल्व कर सकते हो, या फिर मैंने आपको एक स्टेयर मेथड बताया था, या फिर आप चाहो नॉर्मल मेथड जो हम लोग लगाते हैं, क्या कहते हैं, x one y two minus y three plus x two y three minus y one plus x three Y one minus Y two. ये फार्मूला हम लोग लगाते हैं, है ना, ये फार्मूला हम लोग लगाते हैं, बस इसी को हम लोग इसमें अप्लाई कर देते हैं, ठीक है। तो कर दीजिए एक्स वन, भाई इस वाले ट्रायंगल की बात कर रहे हैं पीबीसी की, तो ये आपका एक्स वन होगा, ये ये Y one, X two, Y two, X three, Y three. तो एक्स वन की जगह पर कौन होगा, एक्स होगा, लिख दिया। फिर वाई टू, वाई टू कौन है, फाइव है, तो यहाँ हो गया आपका फाइव माइनस वाई थ्री कितना है, ये आपका वाई टू हो गया, और ये क्या है वाई थ्री, तो माइनस टू है तो ये प्लस टू हो जाएगा, ये प्लस टू हो जाएगा, ठीक है। फिर एक्स टू, एक्स टू की जगह पर कौन है, माइनस थ्री है, तो ये हो जाएगा माइनस थ्री, तो ये माइनस हो जाएगा, है ना, ये माइनस हो जाएगा। वाई थ्री कौन है, वाई थ्री है आपका माइनस टू, तो ये हो गया आपका माइनस टू। वाई वन कौन है, वाई वन तो आपका वाई है, तो ये हो गया, ठीक है। फिर एक्स थ्री की बात करते हैं, एक्स थ्री आपका कौन है, फोर है, ये फोर हो गया। वाई वन कितना है, वाई है, और वाई टू कितना है, फाइव है, तो ये हो गया माइनस फाइव, ठीक है। ये तो बात हो गई, ये तो बात हो गई किसकी, ट्रायंगल पीबीसी की। ऐसे ही ट्रायंगल एबीसी की बात करते हैं तो ये वन बाई टू तो आगे रहेगा ही। एक्स वन, एक्स वन आपका माइनस थ्री है, वाई टू, वाई टू आपका माइनस टू है, फिर माइनस वाई थ्री कितना है, थ्री है, फिर प्लस एक्स वन हो गया। अब एक्स टू की बात करते हैं तो फोर, अगर एक्स टू है तो कौन होगा, वाई थ्री, वाई थ्री आपका कितना है, थ्री है, माइनस वाई वन कितना है, फाइव है, प्लस इसके बाद कौन आएगा, इसके बाद आता है एक्स थ्री, एक्स थ्री में आपका सिक्स है, एक्स थ्री है तो वाई वन आएगा फाइव माइनस वाई टू कितना है, माइनस टू है तो ये प्लस टू हो जाएगा। बस इसे हम लोग सॉल्व कर लेंगे, ये हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो पहली बात तो वन बाई टू से वन बाई टू कैंसिल हो गया, पाँच और दो कितना सात, तो ऊपर हो गया, यहाँ पर लिखता हूँ सेवन एक्स, और यहाँ पर देखो माइनस थ्री है तो माइनस टू में मल्टीप्लाई होगा तो प्लस सिक्स हो जाएगा, और माइनस थ्री का माइनस वाई में होगा तो प्लस थ्री वाई हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर होगा four y and minus twenty, ये तो हो गया ऊपर वाला। नीचे वाले को देखो माइनस तीन और माइनस दो, माइनस पाँच हो गया, माइनस पाँच का माइनस तीन में करोगे तो पंद्रह, ये हो गया आपका पंद्रह, प्लस पाँच में से तीन निकल गया तो माइनस दो, माइनस दो का गुणा करोगे चार में तो माइनस आठ, पाँच और दो सात, सात का छः में गुणा करोगे तो सात छः बयालीस, ठीक है ना। थोड़ा और सॉल्व करते हैं। अच्छा, चूंकि ये दोनों एरिया है, ऊपर वाला भी एरिया है, नीचे वाला भी एरिया है, तो एरिया कभी भी नेगेटिव नहीं होता, तो उसको हम मॉड में रखेंगे, है ना, मॉड में रखेंगे। अब देखो चार और तीन सात, तो seven x plus seven y, और बीस में से छः निकल गया तो चौदह, यानी माइनस चौदह बटे में देखो भाई पंद्रह में से आठ निकल गया तो सात आएगा, है ना भाई, आठ सात पंद्रह होता, सात आएगा, और सात बयालीस में जोड़ दोगे तो उनचास हो जाएगा, तो फोर्टी नाइन मॉड में है, है ना। क्या करेंगे, ऊपर से सेवन कॉमन है तो सेवन को कॉमन करोगे तो आएगा x plus y minus two upon में फोर्टी नाइन, सेवन से कैंसिल करोगे तो सेवन आ गया। ये आपका आंसर देगा x plus y minus two divided by seven, यानी कि आपका x plus y minus two divided by seven आपका ऑप्शन नंबर जो ए है वो करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो आपके पास दो तीन तरीके हैं एरिया निकालने का, जैसे मर्जी वैसे निकालो, है ना। चाहे इस तरह से निकालो या यहाँ पर डिटरमिनेंट मेथड लगा दो, इसका एरिया निकाल लो, इसका एरिया निकाल लो, फिर दोनों को डिवाइड कर दो। ठीक है, तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में कह रहा है कि if the points two k comma k, k comma two k and k comma k with k greater than zero in close triangle of area eighteen square units, then the centroid of triangle is equal, है ना। देखो भाई, पहली बात तो एक ट्रायंगल आपको दिया गया है, मान लीजिए ट्रायंगल ए बी सी है, है ना। इसके कोऑर्डिनेट दिए गए हैं, इसका मान लो टू के कामा के है, इसका के कामा टू के है और इसका के कामा के है, ठीक है ना। और इस ट्रायंगल का जो एरिया है, एरिया, एरिया क्वेश्चन में दिया गया कितना, एटीन। तो आपको बताना है कि इस ट्रायंगल का centroid क्या होगा, centroid क्या होगा, है ना। तो पहले तो के की वैल्यू हमें पता होनी चाहिए, क्योंकि centroid निकालने का हमारे पास तरीका क्या है भाई, x इक्वल टू क्या होता है, x one plus x two plus x three divided by three and y equal to कितना, y one plus y two plus y three divided by three, यही तो। तो भाई अगर ये x one y one x two y two y x three y three है तो इनकी वैल्यूज हमको पता होनी चाहिए। तो यहाँ पर तो के है ना, तो के की वैल्यू पहले निकालेंगे और के की वैल्यू निकालने के लिए आपको एरिया दिया गया, तो के की वैल्यू निकालने के बाद लाके इसमें रख दोगे, आपका आंसर आ गया। ठीक है, चलो पहले निकालते हैं एरिया। तो एरिया निकालने के लिए एरिया, एरिया निकालने के लिए क्या करते हैं, वन बाय टू से मल्टीप्लाई करेंगे। अच्छा, यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर मैं स्टेयर मेथड लगा देता हूँ, है ना, मैंने बताया था ना आपको सीढ़ी वाला तरीका, वही लगाते हैं। चलो पहले एक्स वाले क्वाड्रेंट को रखते हैं, तो टू के, फिर के और फिर के, इसके बाद वाई वाला के, फिर टू के और फिर के। बस आप चाहो तो डिटरमिनेंट मेथड भी लगा सकते हो, किनारे वन वन लिख सकते हो। ठीक है, मैंने क्या किया, मैंने स्टेयर मेथड लगा दिया वन बाई। अच्छा, इसकी वैल्यू उसने क्वेश्चन में गिवन है, क्या है, एटीन है, तो वन बाई टू आगे रहेगा। अभी क्या करना है आपको, देखो इसका इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो टू के का टू के में करोगे तो फोर के स्क्वायर प्लस लगाओगे, फिर इस के का इसमें होगा के स्क्वायर, अभी ए के बचा हो तो इस नीचे वाले का इस ऊपर वाले में होगा तो प्लस के स्क्वायर हो गया, माइनस लगा दिया।
पहले ऊपर से नीचे किया है, अब नीचे से ऊपर करेंगे तो के का के में करोगे तो के स्क्वायर प्लस इसका इसमें हो गया, इसका इसमें करोगे तो प्लस टू के स्क्वायर, अब ये बचा हुआ तो इसका इसमें होगा तो प्लस में टू के स्क्वायर, है ना। स्टेयर मेथड लगाने का ये तरीका है, ठीक है। कैसे किया, पहले ऊपर का इसका इसमें किया, फिर इसका इसमें किया, अब ये वाला बच रहा है तो इस नीचे वाले का इस ऊपर वाले में करेंगे, ठीक। अब नीचे से ऊपर करोगे, इसका इसमें किया, इसका इसमें किया, ये बच रहा है तो इसका इसमें करेंगे, ठीक है। तो पहले जब ऊपर से नीचे करेंगे उनको जोड़ दिया, फिर माइनस नीचे से ऊपर वाले को जोड़ के घटा देना है। आ गया आपका आंसर, ये आपका 18 दिया गया है, 18 है ना। तो चार और एक पाँच एक छः, ये हो गया सिक्स के स्क्वायर माइनस दो दो चार एक पाँच, पाँच के स्क्वायर। तो यहाँ पर बचा आपके पास कितना, के स्क्वायर बाई टू। तो के स्क्वायर बाई टू है तो के स्क्वायर की वैल्यू कितनी, छत्तीस, तो के बराबर कितना आएगा, प्लस माइनस सिक्स। लेकिन क्वेश्चन में एक चीज उसने और बोला है, बोला है के ग्रेटर देन जीरो, है ना। क्या बोला है, के ग्रेटर देन जीरो। इसका मतलब ये कि के की वैल्यू जो आपको लेनी है वो पॉजिटिव लेनी है। तो यहाँ से हमारे पास के की वैल्यू क्या आएगी, सिक्स आएगी। और के की वैल्यू अगर आपको मिल गई है तो इसके वर्टिसेस मिल जाएंगे। तो यहाँ पर के का मान छः रखोगे तो इसका आएगा बारह कामा छः, यहाँ पर रखोगे तो छः कामा बारह, यहाँ पर रखोगे छः तो छः कामा छः। बस centroid निकालना है तो x बराबर क्या, तीनों को जोड़ लो तो बारह, बारह छः अट्ठारह और छः चौबीस, चौबीस बटे तीन, यानी लिख देता हूँ चौबीस बटे तीन, तो ये आ गया आठ। y निकाल लो, y छः बारह छः अट्ठारह, अठारह छः चौबीस, चौबीस बटे तीन, ये भी आ गया कितना, आठ। तो इसका centroid जो आएगा, centroid यानी x कामा वाई का कोऑर्डिनेट जो आया है वो आठ कामा आठ आया है, और आपका जो ऑप्शन नंबर ए है वो करेक्ट हो जाएगा। बात आई समझ में? तो हमको एरिया दिया गया था पहले k का मान निकालने के लिए, जब k का मान मिल गया तो हमने क्या किया, इनके शीर्षों के निर्देशांक हमको मिल गए और उसके बाद हमने centroid इसका निकाल दिया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 की बात करें तो कह रहा है कि if the points x plus one comma two, one comma x plus two and one by x plus one comma two by x plus one are collinear then x is, मतलब ऐसा समझ लीजिए कि आपको एक ट्रायंगल दिया गया है A B C, A B C, इसके कोऑर्डिनेट आपको दिए गए हैं x plus one comma two, one comma x plus two and one by x plus one comma two by x plus two, ये आपको दिया गया। तो आपसे कह रहा है कि x की वैल्यू बताइए जबकि ये तीनों पॉइंट्स क्या है, कोलिनियर है। अगर ये तीनों पॉइंट्स कोलिनियर हैं तो इनका एरिया क्या आएगा, area of triangle A B C will be क्या, जीरो। इसका मतलब यह है कि वन बाई टू अगर इसका हम डिटर्मिनेंट बना लें तो x plus one, one, one by x plus one and Two x plus two and two by x plus two, और लास्ट में वन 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 कर देते हैं इक्वल टू जीरो, ठीक है। इक्वल टू जीरो होगा क्यों? क्योंकि ये कोलिनियर है, अगर कोलिनियर है तो इनके ट्रायंगल का एरिया क्या होगा, जीरो होगा। ये वन बाई टू तो जीरो के उधर जाएगा, खत्म हो जाएगा। अब क्या करना है, अब यहां से कुछ नहीं करना है, इसको सॉल्व कर लेना है। आप चाहो तो डिटरमिनेंट की प्रॉपर्टी भी लगा लोगे, सॉल्व करने के बाद आपको x की वैल्यू मिल जाएगी। हो सकता है कि x की दो वैल्यूज मिले, तो आप जरा अपना ऑप्शन देख लीजिएगा कि कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। तो यहां से आप खुद कर सकते हैं, do your self, है ना, करके कमेंट करके आंसर बताएंगे कि आपका आंसर क्या आया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 में कह रहा है कि the points one one zero sec square theta and cosec square theta zero are collinear for. आपको बताना है कि इनमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा जिनके लिए एक पॉइंट्स क्या है, कोलिनियर है, ठीक है। तो अगर कोलिनियर है तो फिर से वही बात जैसा पिछला क्वेश्चन था आपका कि कोलिनियर है तो इनका एरिया क्या होगा, इनसे बनने वाले ट्रायंगल का एरिया क्या होगा, जीरो होगा। One one, uh, zero sec square theta and cosec square theta comma zero. आपको स्पेशली बताना यह है कि थीटा की वैल्यू क्या होगी जिसके लिए कोलिनियर है, ठीक है। तो देखो फिर से वही बात, one by two one zero cosec square theta, one sec square theta zero and one one one. अगर कोलिनियर है तो जीरो आना चाहिए, अगर कोलिनियर है तो जीरो आना चाहिए, ठीक है। तो देखो जीरो कैसे आएगा, जीरो देखो <clears throat> सॉल्व करो इसको, वन बाई टू को तो बाहर रहने दो, है ना, वन बाई टू को बाहर रहने दो, इसका हम लोग प्रसार कर देते हैं सीधा सीधा। तो वन का करेंगे प्रसार तो ये बंद हो जाएगा, sec square theta minus zero and zero तो खत्म हो गया, प्लस में कोसेक स्क्वायर थीटा, ये बंद ये बंद, one minus sec square theta, ये होगा वन बाई टू, ये तो आपका होगा सेक स्क्वायर थीटा प्लस में one minus sec square theta, one minus sec square theta, तो ये हो जाएगा आपका कोसेक स्क्वायर थीटा माइनस में cosec square theta and sec square theta, ये हो गया, है ना। अब चाहो तो आप क्या करोगे, आप चाहो तो इनको साइन और कॉस में चेंज कर लो, ठीक है। चलो चेंज कर लेते हैं। जब आप साइन कॉस में चेंज करोगे तो क्या आएगा, देखो इसको आप one by cos square theta लिखोगे प्लस इसको आप one by sine square theta लिखोगे और इसको आप one by sine square theta and cos square theta लिखोगे, ये तो लिखोगे। इसका जब क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो कहानी ये आएगी, यहां पर लिखता हूं, कहानी ये आएगी साइन स्क्वायर थीटा प्लस में cos square theta divided by sine square theta cos square theta minus one by Sine square theta cos square theta, तो ये तो वन हो गया, इसका मतलब ये वन हो चुका है। अब ध्यान से देखो, जो वैल्यू ये है वही वैल्यू ये है, तो इसको आप जब डिफरेंस इसका घटाओगे इसको तो आंसर क्या आएगा, जीरो आएगा। इसका मतलब कि ये तीनों पॉइंट्स क्या है, कोलिनियर है। क्यों? क्योंकि हमने जब इनसे बनने वाले ट्रायंगल का एरिया निकाला तो हमको क्या मिला, जीरो मिल गया। लेकिन यहाँ पर सावधान होने की जरूरत यह है कि भाई थीटा की कौन सी वैल्यू रखें जिससे इनको घटाने पर जीरो आए, है ना। तो ऑप्शन पे आप जा सकते हैं। पहला है theta equal to n pi by two, theta equal to n pi by two. Suppose मान लो एन की वैल्यू वन है, एन की वैल्यू वन है तो थीटा की वैल्यू क्या होगी, पाई बाई टू होगी। थीटा की वैल्यू क्या होगी, पाई बाई टू होगी। और जैसे आपने थीटा की वैल्यू पाई बाई टू लिया तो भाई साइन नब्बे का मान तो एक होगा, लेकिन कास नब्बे का मान जीरो हो जाएगा। कास नब्बे का मान क्या होगा, जीरो होगा। और जैसे कास नब्बे का मान जीरो हुआ, ये वन अपॉन जीरो इनफाइनाइट हो जाएगा। और जैसे इनफाइनाइट हुआ ये अनडिफाइन हो जाएगा। मतलब ये है कि cos theta equal to n pi by two पर ये जो आपका कंडीशन दिया गया था ये अनडिफाइन है। ये क्या है भाई, अनडिफाइन है, मतलब इसको आप नहीं ले सकते। तो पहला ऑप्शन तो ऐसे आपका हो गया खत्म। दूसरा है theta equal to, theta is not equal to n pi by two, तो बस यही आपका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हम थीटा की जगह पर एन पाई बाई टू नहीं ले सकते। क्यों? अगर हम इसको लेंगे तो इनफाइनाइट आएगा, इनफाइनाइट आने पर ये यहां पर अनडिफाइन हो जाएगा। जब अनडिफाइन हो गया तो जीरो आएगा नहीं, जीरो नहीं आएगा तो इसका एरिया नहीं जीरो आएगा। अगर इसका एरिया जीरो नहीं आएगा तो ये तीनों कोलिनियर नहीं होंगे। ठीक, तीसरा ऑप्शन भी आप चेक कर सकते हैं, तीसरा भी वही कंडीशन बताएगा कि थीटा इक्वल टू अगर आप एन पाई ले, ले, लेते हो, देखो थीटा इक्वल टू अगर आप एन पाई लेते हो तो जब आप एन की वैल्यू वन लोगे तो थीटा इक्वल टू क्या आएगा, पाई आएगा। और थीटा पाई का मतलब क्या है, 180 अंश, 180 पर साइन जीरो हो जाएगा, वन बाई जीरो क्या होगा, इनफाइनाइट होगा। तो ना तो इस पर डिफाइन है और ना ही इस पर डिफाइन है, ठीक है, ये तो हो ही नहीं सकता। आपका सी वाला ऑप्शन, बी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की। कह रहा है कि the incentre of the triangle with vertices one comma root three zero zero and two comma zero. तो इन सेंटर निकालना है जबकि ट्रायंगल के वर्टिसेस दिए गए हैं आपको ए बी सी। मान लो इसका वर्टेक्स वन रूट थ्री है, इसका जीरो कामा जीरो है और इसका है आपका टू कामा जीरो। ठीक है, आपको इसका इन सेंटर निकालना है। तो इन सेंटर निकालने का फार्मूला मैंने आपको बताया था, क्या होता है, x बराबर A X one plus B X two plus C X three divided by A plus B plus C and y equal to क्या होता है, A Y one plus B Y two plus C Y three divided by A plus B plus C. ठीक है, ये फार्मूला होता है incentre निकालने का। ए बी सी क्या है? ए बी सी इस त्रिभुज की भुजाएं हैं, तो ये मान लो ए है, ये मान लो बी है, ये मान लो सी है। तो incentre निकालने के लिए भुजाओं को निकालना पड़ेगा, ठीक। उसके बाद अगर ए बी सी के मान मिल गए तो लाके इसमें रख दोगे, ये एक्स वन, ये x one, y one, x two, y two, x three, y three रख दोगे, मिल जाएगा। तो पहले भुजाएं निकालते हैं, तो पहले हम निकाल लेते हैं ए सी। ए सी, ए सी मतलब आपको बी निकालना है ना, बी। तो ए सी निकालने के लिए क्या करोगे, देखो एक में से दो निकला तो माइनस एक बचेगा, एक का स्क्वायर करोगे तो एक ही आएगा, प्लस रूट थ्री में से जीरो निकलेगा, रूट थ्री, रूट थ्री का स्क्वायर थ्री, ये आ गया टू, तीन एक चार, चार का वर्गमूल दो। फिर निकालोगे B C, B C, B C निकालने का मतलब आप ए निकाल रहे हो, है ना। जीरो में से दो निकल गया, दो ही बचेगा, दो का स्क्वायर चार हो गया, जीरो में से जीरो यानी जीरो, आंसर आ चुका है टू। फिर आप निकालोगे A B, A B, A B निकालने का मतलब आप सी निकाल रहे हो, निकाल लो। एक में से जीरो निकल गया एक, एक का स्क्वायर एक होगा, रूट थ्री में से जीरो निकल गया, रूट थ्री का स्क्वायर थ्री होगा, ये भी आ गया कितना टू। कमाल हो गया, इस फार्मूले की हमें ज़रूरत ही नहीं है। क्यों, क्यों नहीं ज़रूरत है? क्योंकि भाई तीनों साइड इक्वल आ गए, ये भुजा, ये भुजा, ये भुजा, तीनों भुजाएं बराबर आ गई। मतलब ये जो ट्रायंगल है आपका, ये कौन सा ट्रायंगल है? ये ट्रायंगल है इक्विलेटरल ट्रायंगल, यानी कि समबाहु त्रिभुज। और अगर ये समबाहु है तो समबाहु त्रिभुज के लिए मैंने आपको बताया था कि समबाहु त्रिभुज के लिए उसका centroid, उसका incentre, उसका circumcentre, उसका circumcentre, उसका orthocentre, orthocentre सब एक ही पॉइंट होता है। तो मतलब यह है कि किसी एक को निकाल लोगे आपका आंसर आ चुका है। तो हमारे नज़र में centroid निकालना आसान है। क्यों? क्योंकि भाई शीर्षों को जोड़ के तीन से भाग लगाना है, ठीक है। तो निकाल लो, centroid निकाल लो इसका। तो incentre क्या हो जाएगा, incentre क्या हो जाएगा, incentre वही होगा जो इसका centroid होगा, जो इसका orthocentre होगा, जो इसका circumcentre होगा। तो एक जीरो जीरो टू, एक जीरो टू, तीनों को जोड़ा तो तीन आया, तीन बटे तीन, तीन बटे तीन, कामा रूट थ्री में जीरो जोड़ा, जीरो जोड़ा, रूट थ्री बाई थ्री, तो ये कट गया, एक आ गया, और इसको काट दोगे तो नीचे रूट बन जाएगा ना, तो ये बन जाएगा आपका one comma one by root three, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आपका ऑप्शन जो है वो डी करेक्ट है, इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह के क्वेश्चन आपके coordinate geometry वाले पोर्शन से आते हैं। अभी हम लोग स्ट्रेट लाइन की बात नहीं कर रहे, अभी हम लोग पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन की बात नहीं कर रहे हैं, कॉनिक सेक्शन की बात नहीं कर रहे हैं, हम लोग बेसिक coordinate geometry की बात कर रहे थे। तो इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं। मैं आशा करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा कि हम लोग बेसिकली जितने भी क्वेश्चन आते हैं वो इन पर बेस्ड होते हैं, centroid, incentre, circumcentre, orthocentre या एरिया पे बेस्ड होता है, ठीक है। तो मैं आशा करता हूं कि आपको ये सारी चीजें समझ में आ गई होंगी, ठीक है। तो अब हम लोग नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे स्ट्रेट लाइन के बारे में। आज की ये लेक्चर कैसी लगी आपको कमेंट करके ज़रूर बताएं, और वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको रोज़ नए नए वीडियोस मिलते रहें। मिलते हैं अगले लेक्चर में, अपना ख्याल रखिए। जय हिंद।